Hello guys, my name is Nomaan and welcome back to my channel official Nomaan. आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरह अपना डीटीएच बिल्कुल फ्री में recharge किस तरह कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि वो एक कंपनी की डीटीएच होना ज़रूरी है, आप किसी भी कंपनी की डीटीएच को बिल्कुल फ्री में recharge कर सकते हैं। So don't have any wasting more time, let's get started. तो दोस्तों एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं, चाहे वो मोबाइल recharge हो या फिर DTH recharge हो, मैं बिल्कुल फ्री में recharge करता हूं। जो मेरा Investment होता है वो ज़ीरो होता है, मुझे कभी भी अपनी जेब से पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जितने का मैं recharge करता हूं उतना ही मुझे वापस कैशबैक मिल जाता है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आप किस तरह से फ्री में recharge कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको साइड में एक स्क्रीन आपको दिख रही होगी। यहाँ पर हमें सबसे पहले जो भी आपकी डीटीएच है आपको उसका ऐप डाउनलोड कर लेना है। तो मेरी डिश टीवी है, मैंने माई डिश टीवी का एक ऐप डाउनलोड कर लिया है। मैं सबसे पहले इस ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें रेट लेटर कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको अपनी डिश टीवी का मैं आपको दिखा देता हूँ बैलेंस कितना है। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं ब्लैक कलर का लिखा हुआ है 132, मतलब जो मेरी डीटीएच है, मेरा जो डिश टीवी है उसमें बैलेंस एक सौ बत्तीस रुपये है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में अपनी डीटीएच recharge कर सकते हैं। हमें सबसे पहले पेटीएम ऐप डाउनलोड कर लेना है, हमें पेटीएम ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद आप पेटीएम ऐप में कोई दूसरा अकाउंट बना लीजिए, आप न्यू अकाउंट बना लीजिए। ज़रूरी नहीं कि उस अकाउंट पे केवाईसी हो या ना हो, आपको ज़रूर कैशबैक मिलेगा। तो मैं आपको एक कोड बताने वाला हूं, जिस कोड को एंटर करके आप बिल्कुल फ्री में recharge कर सकते हैं। मैं यहाँ पर डीटीएच सेक्शन पर आ जाता हूँ। डीटीएच सेक्शन पर आने के बाद यहाँ पर मैं डिश, डिश टीवी पर क्लिक कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा डीटीएच डिश टीवी है। आपका जो भी ऑपरेटर हो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर हमें व्यूइंग कार्ड नंबर या मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। चाहे वो वीसी नंबर हो तब भी आपका recharge होगा, या फिर आपकी डिश टीवी में, आपकी डीटीएच में जो भी नंबर रजिस्टर है वो नंबर डाल के भी आपका recharge हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं अपने डिश टीवी का मोबाइल नंबर, डिश टीवी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर मैं एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है। अगर आपका वीसी नंबर पर कोड ना चले तो आप मोबाइल नंबर एंटर करके भी आप recharge कर सकते हैं। कोड 101% यूज़ होगा। तो यहाँ पर मैं अमाउंट डाल लेता हूँ फिफ्टी रुपीज़। आप जब भी recharge करें आपको फिफ्टी रुपीज़ अमाउंट डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पर मैं प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिख जाता है हैव अ प्रोमो कोड, यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें एक प्रोमो कोड एंटर कर देना है, सॉरी अप्लाई कर देना है फिफ्टी। यहाँ पर हम फिफ्टी कोड को अप्लाई कर देते हैं। अब ये कह रहे हैं fifty code apply since you have not complete Not completed your KYC, fifty rupees gold back inclusive of three percent GST will be added to your Paytm gold account. मतलब ये कह रहे हैं कि इस अकाउंट पे हमारी केवाईसी नहीं है, मतलब हमें हमें कैश नहीं मिलेगा, हमें वॉलेट बैलेंस नहीं मिलेगा, हमें मिलेगा पचास रुपए का गोल्ड और उसमें तीन परसेंट जीएसटी भी कट जाएगी और ये जो गोल्ड होगा ये हमारे पेटीएम अकाउंट के गोल्ड सेक्शन में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं प्रोसीड टू पे के बटन पर क्लिक कर लेता हूँ। प्रोसीड टू पे के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं recharge कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाते हैं। अगर आपके पेटीएम वॉलेट में अमाउंट है तो आप पेटीएम वॉलेट से भी डायरेक्टली कर सकते हैं या फिर भीम यूपीआई से भी आप कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से भी, डेबिट कार्ड से भी और क्रेडिट कार्ड से भी। तो यहाँ पर हम डेबिट कार्ड से अपना recharge सक्सेसफुल कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं मैंने अपनी कार्ड की डिटेल एंटर कर दी है। अब यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है save this card for future payment, मतलब ये कह रहे हैं कि आप अपना कार्ड सेव करना चाहते हैं या नहीं। तो हम अपना कार्ड सेव नहीं करना चाहते, यहाँ पर हम इसे अनटिक अनटिक करते हुए यहाँ पर हम पे सिक्योरली के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद ये प्लीज वेट कह रहा है। अब हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पर हम ओटीपी एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं हमने ओटीपी को एंटर कर लिया है। अब यहाँ पर हम वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारा जो recharge है वो सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ये थोड़ी लोड हो रहा है। अब ये कह रहे हैं recharge सक्सेसफुल फिफ्टी रुपीज़। यहाँ पर जो हमारा पचास रुपये का recharge है वो सक्सेसफुल हो चुका है और हमें पचास रुपए का गोल्ड भी मिल जाएगा। यहाँ पर मैं होम पर आ जाता हूँ और उसके बाद मोर सेक्शन पे आके मैं गोल्ड सेक्शन में यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर हमें गिफ्ट के ऑप्शन पर हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अड़तालीस रुपये उनसठ पैसे का हमें यहाँ पर गोल्ड मिल चुका है। हमें गोल्ड तो पचास रुपए का मिलता, पर इसमें तीन परसेंट जी एस टी यानी थ्री परसेंट जी एस टी कट चुकी है। हमारा जो गोल्ड गोल्ड का बैलेंस है वो है अड़तालीस रुपये उनसठ पैसे। अब हमें करना यह है कि ये जो अड़तालीस रुपये उनसठ पैसे का जो गोल्ड है इसे तो हम सेल भी कर सकते हैं। हमारे बैंक अकाउंट में जो जितने का हम गोल्ड सेल करेंगे उतना हमारे बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा, या फिर हम अपने दूसरे नंबर पर गोल्ड गिफ्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने दूसरे नंबर पर गोल्ड को गिफ्ट कर लेता हूँ। ये कह रहे हैं zero point zero one four eight gold worth अड़तालीस रुपये साठ पैसे सेंड सक्सेसफुली, मतलब हमारे जो अड़तालीस रुपये साठ पैसे का जो गोल्ड है वो हमारे दूसरे पेटीएम नंबर पर गिफ्ट हो चुका है। हमारा जो गोल्ड है अड़तालीस रुपए का हमारे दूसरे पेटीएम नंबर पर जा चुका है।
तो हमने पचास रुपए का recharge कर लिया है, अपना डिश टीवी हमने पचास रुपए का recharge कर लिया है। अब मैं आपको अपने माई डिश टीवी ऐप में दिखा देता हूँ कि recharge आया है या नहीं। माई डिश टीवी को मैं ओपन कर लेता हूँ। माई डिश टीवी को ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं आपको बैलेंस दिखा देता हूँ। एक सौ बयासी रुपये हमारा जो बैलेंस है वो हो चुका है। पहले पचास रुपये का recharge करने से पहले हमारे जो माई डिश टीवी का बैलेंस था वो था एक सौ बत्तीस रुपये। अब हम एक सौ बत्तीस में से पचास रुपये और जोड़ लेते हैं तो ये जो अमाउंट है वो एक सौ बयासी रुपये बनता है। तो मतलब हम बिल्कुल फ्री में recharge कर चुके हैं। पचास रुपये का हमने अपना डिश टीवी बिल्कुल फ्री में recharge कर लिया है। हमने पचास रुपये का recharge किया था और हमें पचास रुपये का ही गोल्ड मिल चुका है। तो मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, दो सौ, तीन सौ, सौ रुपये में पूरे महीने के लिए हमें अपने DTH का प्लान मिलता है। कुछ लोग सोचते हैं कि हमें इतने का ही recharge करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप मिनिमम दस रुपये का भी आप recharge कर सकते हैं, उस हिसाब से आपको डेट मिल जाएगी। तो दोस्तों मेरे पेटीएम नंबर पर एक और ऑफर है। अगर हम ग्यारह रुपए का अपना DTH recharge करते हैं तो हमें ग्यारह रुपए का ही वापस गोल्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम पेटीएम ऐप में आ जाते हैं। आपको ध्यान दिलाने के लिए मैं आपको बता दूं, जो मेरा माई DTH में बैलेंस है वो है एक सौ बयासी रुपये और हम ग्यारह रुपये का recharge करेंगे तो उसमें प्लस होकर हम हमें अमाउंट बता देगा। तो यहाँ पर मैं DTH पर आ जाता हूँ। DTH पर आने के बाद यहाँ पर मैं फिफ्टी अमाउंट को काट कर यहाँ पर मैं इलेवन रुपीज़ लिख लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर हमें have a promo code section पे आ जाना है। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं, यहाँ पर हमें एक प्रोमो कोड एंटर कर देना है जो है फ्री गोल्ड के नाम से। यहाँ पर हम इस कोड को अप्लाई कर देते हैं। अब ये कह रहे हैं कि congratulations, eleven rupees worth extra Paytm gold will be processed within 48 to 72 hour of successful transaction। मतलब ये कह रहे हैं जब आप सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन को सक्सेसफुल करते हैं तब आपको 48 घंटे से लेके बहत्तर घंटे के अंदर आपको ग्यारह रुपए का गोल्ड मिल जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है, आपको इंस्टेंटली आपको गोल्ड मिल जाता है। मैं आपको करके दिखाऊंगा कि मुझे इंस्टेंटली गोल्ड मिलता है कि नहीं। यहाँ पर मैंने अमाउंट डाल दिया है ग्यारह रुपीज़ और उसके बाद यहाँ पर मैंने फ्री गोल्ड प्रोमो कोड को भी एंटर कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर मैं प्रोसीड टू पे के बटन पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो मेरी ट्रांजैक्शन है ये सक्सेसफुल हो रही है। हाँ, तो यहाँ पर जो हमारा ग्यारह रुपए का recharge है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर हमें होम के ऑप्शन पर आ जाना है और उसके बाद मोर के ऑप्शन पर आकर यहाँ पर मैं गोल्ड सेक्शन में आ जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं गिफ्ट पर क्लिक कर लेता हूँ। एक मिनट, लोडिंग चल रही है। गिफ्ट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें दस रुपये चौरासी पैसे का यहाँ पर हमें गोल्ड मिल चुका है। हमें तो गोल्ड ग्यारह रुपये का मिलता है, लेकिन हमें तीन, तीन परसेंट जी एस टी कट चुकी है इसमें, तो मतलब हमें दस रुपये चौरासी पैसे का हमने गोल्ड रिटर्न पा लिया है। अब यहाँ पर मैं अपने दूसरे पेटीएम नंबर पर, जिस नंबर पर केवाईसी है, मैं दूसरे नंबर पर इस गोल्ड को गिफ्ट कर देता हूँ। हमारा जो गोल्ड है दस रुपये चौरासी पैसे का हमारे दूसरे पेटीएम नंबर पर गिफ्ट हो चुका है। अब यहाँ पर हम बैक आ जाते हैं। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि हमने ग्यारह रुपये का recharge किया और ग्यारह रुपये ही हमें कैशबैक मिल चुके हैं, मतलब हमें ग्यारह रुपये का गोल्ड मिल चुका है। अब मैं आपको अपने माई डिश टीवी ऐप में दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं माई डिश टीवी पर क्लिक कर लेता हूँ। एक सौ बयासी रुपये मेरे पहले से ही माई डिश टीवी ऐप में थे। अब यहाँ पर रेट लेटर कर देता हूँ। अब यहाँ पर 182 है, यहाँ पर मैं इसे कट करके दोबारा से इसे ओपन कर देता हूँ, ये रिफ्रेश हो जाएगा। यहाँ पर हमने फिर से माई डिश टीवी को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं एक सौ तिरानवे रुपये हमारा जो डिश टीवी का बैलेंस है वो हो चुका है। तो चलिए हम तीसरा भी DTH का recharge कर लेते हैं। हमें पेटीएम ऐप को फिर से ओपन कर लेना है। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद DTH सेक्शन पर हमें आ जाना है और उसके बाद डिश टीवी ऑपरेटर को सेलेक्ट करके यहाँ पर हम अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम अमाउंट भी एंटर कर देते हैं थर्टी रुपीज़ और उसके बाद यहाँ पर हम प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद have a promo code section पर हमें आ जाना है और यहाँ पर हमें तीन प्रोमो कोड यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। ये अभी हाल फिलहाल में ही लॉन्च हुए हैं। जो पहला प्रोमो कोड है वो है मंथली थर्टी। अगर हम तीस रुपए का recharge करते हैं तो हमें तीस रुपए का ही कैशबैक मिलेगा। केवाईसी है तो कैशबैक, नहीं है तो गोल्ड। जो दूसरा प्रोमो कोड है वो है पेटीएम यूपीआई थर्टी। इसमें हमें यूपीआई से ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी। एट द रेट पेटीएम वाले यूपीआई एड्रेस से हमें recharge करना पड़ेगा। पचास रुपए का अगर हम करते हैं तो हमें तीस रुपए का कैशबैक मिलेगा। और यूपीआई फ्री, तीसरा प्रोमो कोड है यूपीआई फ्री, इसमें हमें पच्चीस रुपए का recharge करना पड़ेगा। इस प्रोमो कोड का फायदा लेने के लिए आपके पेटीएम अकाउंट में यू, आपके पेटीएम अकाउंट में बैंक अकाउंट लिंक होना जरूरी है। आप पच्चीस रुपए का recharge करेंगे तब आपको पच्चीस सौ, पच्चीस रुपए का कैशबैक आपको मिल जाएगा। यहाँ पर हम मंथली थर्टी प्रोमो कोड को अप्लाई कर लेते हैं। इसमें हमें तीस रुपए का गोल्ड मिल रहा है, कैशबैक नहीं मिल रहा है क्योंकि इस अकाउंट पे केवाईसी नहीं है। यहाँ पर हम प्रोसीड टू पे के बटन पर क्लिक कर लेते हैं। याद रहे आपको तीस रुपये अमाउंट डालने हैं डालने हैं और आपको तीस रुपये का ही इंस्टेंट कैशबैक आपको मिल जाएगा, आपको गोल्ड भी मिल जाएगा अगर केवाईसी नहीं है तो। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं recharge सक्सेसफुल, तीस रुपये का जो recharge है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर हम गोल्ड सेक्शन पर आकर चेक कर लेते हैं कि हमें तीस रुपये का गोल्ड मिल गया है या नहीं। यहाँ पर हम गिफ्ट के सेक्शन पर आ जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उनतीस रुपये तेईस पैसे का यहाँ पर हमें गोल्ड मिल चुका है। तीन परसेंट जीएसटी कट चुकी है तीस रुपए गोल्ड पर। तो यहाँ पर हम अपने दूसरे पेटीएम नंबर पर गोल्ड को गिफ्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने उनतीस रुपये तेईस पैसे का गोल्ड हमने अपने दूसरे पेटीएम नंबर पर गिफ्ट कर दिया है।
तो आप इसी तरीके से आप जितने का recharge कर रहे हैं आपको उतना ही रिटर्न आपको कैशबैक मिल जाएगा। केवाईसी होगा तो कैशबैक मिलेगा, नहीं होगा तो आपका पेटीएम गोल्ड आपको मिल जाएगा। आप जितने का recharge करेंगे उतने का ही आपको वापस गोल्ड मिल जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने जितने जितने का recharge करा उतना उतना अमाउंट मेरे DTH में जुड़ता गया। आप इसी तरीके से महीने भर का अमाउंट इकट्ठा करके आप एक महीने की डेट पा सकते हैं अपने DTH में। video को लाइक शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.